क्या आपके पास भी samsung का फ़ोन है और उस samsung फ़ोन की बैटरी जो है वह पूरी दिन नहीं चलती है? तो आज जो आपको हम सेटिंग बताने वाले हैं उस सेटिंग को यदि आप अपने samsung फ़ोन के अंदर में करते हैं तो आपकी बैटरी, अगर मान लीजिए कि सुबह में आप चार्ज करते हैं और शाम तक आपके फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो जाती है, तो यह प्रॉब्लम आपकी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास सस्ता से सस्ता samsung का फ़ोन है और उसमें battery problem आ रही है, आप फुल चार्ज करते हैं पर शाम होते होते ही आपके फ़ोन की बैटरी डिस्चार्ज हो जा रही है, बिल्कुल ही जीरो परसेंट पर चली जा रही है, तो आप अपने फ़ोन के अंदर में यानी कि samsung फ़ोन के अंदर में यह सेटिंग को अभी तक नहीं किया है। अगर यह सेटिंग आज अपने samsung फ़ोन के अंदर में कर लेते हैं तो आपकी फ़ोन की बैटरी आज चार्ज कीजिएगा तो पूरी दिन पूरी रात यानी दो से तीन दिन तक आपकी फ़ोन की बैटरी चलेगी। जी हाँ दोस्तों, एक बार आप इस सेटिंग को कर कर देखिए, उसके बाद आप कहिएगा कि मैं जो कहा वह कितना सच था। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को samsung फ़ोन की कुछ ऐसे ही हिडन सेटिंग के बारे में बताएंगे जिस सेटिंग को करने के बाद में आप अपने फ़ोन की बैटरी लाइफ को बढ़ा सकते हैं और आपकी फ़ोन की बैटरी जो है डबल ट्रिपल चलने वाली है। तो कौन सी सेटिंग है, किस तरीके से करनी है, इस वीडियो में सब कुछ समझाऊंगा बिल्कुल ही बारीकी से, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपके भी फ़ोन की बैटरी नहीं चलती है तो, तो ज़्यादा समय न वेस्ट करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो आइए दोस्तों वीडियो में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमें आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यार वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पर पहली बार आए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लो।
गाइस बढ़ते हैं।
तो आइए दोस्तों वीडियो में बढ़ते हैं आगे। तो आइए दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को बताते हैं कि आखिर किस तरीके से हम samsung के फ़ोन में यह सेटिंग करेंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मेरे पास सस्ता samsung का फ़ोन है, यह सस्ता फ़ोन है, दस हज़ार का फ़ोन है। इस फ़ोन के अंदर मैं यह सारी सेटिंग करूंगा। आपके पास चाहे जो सा भी samsung है उस फ़ोन के अंदर में इन सेटिंग को आप कर दीजिए, आपके जो फ़ोन की बैटरी है वो बहुत ही अच्छा चलने वाली है। तो दोस्तों आइए बढ़ते हैं सेटिंग की ओर। और सेटिंग करने से पहले एक बार मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यह वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन एक बार आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। देखने के बाद में आप अपनी फ़ोन की बैटरी को पूरा चला सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन के samsung फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। पहली सेटिंग के लिए सेटिंग ओपन करने के बाद में थोड़ा सा नीचे की ओर जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन का, ठीक है। अबाउट फ़ोन के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, इसके ऊपर में टैप करना है। जब इसके ऊपर में टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको बिल्ड नंबर दिखेगा, इस पर सात बार आपको टैप करना है, आपको डेवलपर ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे सात बार आपको टैप कीजिएगा तो डेवलपर ऑप्शन ओपन हो गया है। इसके बाद में यहाँ पर आपको इस तरीके से बैक हो जाना है। जैसे बैक होखेंगे तो क्या देखेंगे कि सेटिंग के अबाउट फ़ोन के नीचे डेवलपर ऑप्शन ओपन हो गया है, तो इस डेवलपर ऑप्शन के ऊपर में आपको टैप कर देना है। जैसे टैप करेंगे तो यह बटन ऑन मिलेगा, अगर ऑफ होगा तो ऑन कर दीजिएगा। यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। आप लोगों को यहाँ पर एक सेटिंग करनी है। सेटिंग क्या करनी है ध्यान से देखिए। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जिस सेटिंग पे देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है, reduce battery drain and improve network performance का एक ऑप्शन है। यहाँ एक बटन है, ठीक है, इस बटन को आपको यहाँ सिंपली ऑन कर देना है। यह सेटिंग दोस्तों डेवलपर सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर में ही होता है, लेकिन यह दिखता नहीं है, इसे ऑन किया जाता है। यह अगर आपकी फ़ोन की बैटरी, देखिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि अगर ड्रेन होती है यानी कि जल्द ही समाप्त होती है, तो इस बटन को अगर आप ऑन कर देते हैं सैमसंग फ़ोन के अंदर में, तो आपकी फ़ोन की बैटरी अब से ड्रेन प्रॉब्लम और जो है ख़त्म होने वाली जो प्रॉब्लम है यह ख़त्म हो जाएगी और अब से आपकी फ़ोन की बैटरी अच्छा चलेगी। यह तो दोस्तों एक सेटिंग हो गई है। यहाँ पर दोस्तों अब मैं आप लोगों को दूसरी सेटिंग बताता हूँ। दूसरी सेटिंग भी यहीं पर आपको देखने को मिलेगा। दूसरी सेटिंग क्या है ध्यान से समझिए। देखिए दोस्तों दूसरी सेटिंग यह है कि हमारे फ़ोन के अंदर में बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं, ठीक है। यह सारे एप्लीकेशन क्या होते हैं कि बैकग्राउंड में रन करते हैं। क्यों करते हैं कि हम दिन भर में कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं और बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि सारे एप्लीकेशन रन कर रहे हैं और हमें पता नहीं होता है। तो यह सारे एप्लीकेशन को बैकग्राउंड को रन से रोकने के लिए आपको इसी डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग में आ जाना है और आने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर एक सेटिंग करना है। सेटिंग क्या करना है ये बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सेटिंग दी हुई है, जिस सेटिंग का नाम है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। इसके ऊपर में क्लिक करना है। जब इसके ऊपर में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पहले से स्टैंडर्ड लिमिट के ऊपर में सेट होगा, तो आपको यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस का ऑप्शन है, इसके ऊपर में आपको टिक कर देना है। जब इसके ऊपर में आप टिक कर देंगे तो अब यह नो बैकग्राउंड प्रोसेस हो गया। इसका मतलब यह हो गया कि अब आपका जो भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में यह रन कर रहे हैं, यह एप्लीकेशन अब बैकग्राउंड में रन नहीं करेंगे और आपकी जो फ़ोन की बैटरी है अच्छा चलेगी। तो यह सेटिंग भी आपको कर लेना है। तो यह दो सेटिंग आप लोगों को डेवलपर ऑप्शन के अंदर में कर लेना है। अब बात करते हैं तीसरी सेटिंग की। तो तीसरी सेटिंग के लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन डायलर को ओपन कर लेना है, ठीक है। फ़ोन डायलर को ओपन करने के बाद में यहाँ पर एक कोड डालना है। एक कोड है, ध्यान से देखिएगा यह कोड क्या है। कोड है दोस्तों star hash zero two two eight hash. जैसे ही डायल करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर देखेंगे कि बैटरी स्टेटस का ऑप्शन आ जाएगा। यह सिर्फ सैमसंग के फ़ोन में होगा, ध्यान से समझिए। इस तरीके से आपका एक ऑप्शन खुल जाएगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है दोस्तों कि अगर आपकी फ़ोन की बैटरी डेड है या आपकी फ़ोन की बैटरी ऐसी हो चुकी है कि यहाँ पर परसेंटेज दिखाता कुछ और है पर ओरिजिनल में आपका परसेंटेज कुछ और है, यानी कि जब फ़ोन की बैटरी ख़त्म होने लगती है, बैटरी लाइफ ख़राब होने लगती है, तो हमारा फ़ोन बहुत जल्द चार्ज हो जाता है और बहुत जल्द समाप्त भी हो जाता है। इसका मतलब यह है कि आपकी फ़ोन की बैटरी लाइफ ख़त्म हो रही है। तो यहाँ से आप यह चेक कर सकते हैं, जैसे कि अभी हमारे फ़ोन में 48% बैटरी है, अगर आपका फ़ोन की बैटरी तुरंत चार्ज होती है, तुरंत ख़त्म होती है, तो आप चेक कर सकते हैं कि आपकी बैटरी सही है या ख़त्म हो चुकी है। तो जब यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर क्विक स्टार का ऑप्शन है, इसके ऊपर में क्लिक करेंगे, यहाँ पर ओके का ऑप्शन दिखेगा, ओके पे क्लिक करेंगे तो आपका जो फ़ोन है बंद हो जाएगा, यानी कि स्क्रीन लॉक हो जाएगा। आप इसको स्क्रीन लॉक खोल दीजिएगा। तो जैसे ही दोस्तों आप स्क्रीन लॉक खोलेंगे तो देखेंगे अगर आपके फ़ोन की बैटरी 48 के 48 ही परसेंट है तो बिल्कुल आपकी फ़ोन की बैटरी अभी सही है। अगर आपकी फ़ोन की बैटरी 48 थी पहले, उसके बाद कुछ और हो गई, कम हो गई, तो आपकी बैटरी सही नहीं है, आपकी बैटरी अंदर से ख़राब हो रही है। तो यह पता आप लगा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं चौथी सेटिंग की। चौथी सेटिंग भी दोस्तों आप लोगों को मिल जाएगा। उसके लिए आपको अपने सैमसंग फ़ोन के सेटिंग में जाना है। सैमसंग फ़ोन के सेटिंग में आपको चौथी सेटिंग देखने को मिलेगी। उसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद में तो कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करके आपको देखिएगा यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा बैटरी एंड डिवाइस का। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन है बैटरी एंड डिवाइस केयर, इसके ऊपर में आपको टैप करना है, ठीक है। जब इसके ऊपर में आप टैप करेंगे तो कुछ इस प्रकार का आप लोगों को इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर जो बैटरी का ये ऑप्शन है इसके ऊपर में आपको क्लिक करना है। जब इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि इस प्रकार का ऑप्शन आएगा और थोड़ा सा नीचे की ओर बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को मोर बैटरी सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर में क्लिक करना है। जब इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर लिखा रहेगा extend battery life beside on your phone use, ठीक है। तो आपको यह बटन को यहाँ पर ऑन कर देना है। दोस्तों इससे क्या होगा कि आपके जो फ़ोन की बैटरी लाइफ है वह बढ़ जाएगी और पहले के अपेक्षा आपकी बैटरी बहुत ही अच्छी चलने वाली है। अब थोड़ी सी और सेटिंग रह गई है, एक सेटिंग यहाँ पर है प्रोटेक्ट बैटरी, ठीक है। इस प्रोटेक्ट बैटरी को जो भी ऑप्शन है मैक्सिमम चार्ज टू 85% जो लिखा है इसको भी आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही देखिएगा दोस्तों जितनी भी सेटिंग मैंने बताई है इस सेटिंग से आप अपने सैमसंग फ़ोन की बैटरी लाइफ को बढ़ा सकते हैं। अब लास्ट सेटिंग एक और रह गई है, उसके लिए आपको यहाँ पर बैक होना है। इस तरीके से जब बैक होखेंगे तो आपको इसी बैटरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर बैटरी यूज लिमिट का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर में क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन है put unsaid app to sleep, इसको आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से क्या होगा दोस्तों कि आपके फ़ोन के अंदर में बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं जो इस एप्लीकेशन को आप यूज नहीं करते हैं, वह एप्लीकेशन भी आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में बैटरी को रन करते हैं। तो वह यह बटन से क्या होगा कि वह सारे एप्लीकेशन को यह स्लिप पर डाल देगा और वह एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में बैटरी को रन नहीं करेंगे। इतना सेटिंग आप फ़ोन में कर लीजिए, अब आपकी फ़ोन की बैटरी बहुत ही अच्छा चलेगी। तो एक बार आप अपने सैमसंग फ़ोन के अंदर में यह सारी सेटिंग को ज़रूर कीजिए, उसके बाद आप कहिएगा कि आपके फ़ोन की बैटरी पहले की अपेक्षा बहुत अच्छी चलने वाली है। तो दोस्तों यह सेटिंग हर फ़ोन में होती है, पर बहुत से लोगों को पता नहीं होती है, जिसके कारण यह सेटिंग लोग नहीं कर पाते हैं। तो इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बता रहा था। Video helpfull लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।